तो दोस्तों आज बात करने वाले हैं X T one sixty R के स्टेल्थ एडिशन के बारे में। जो basic X T one sixty R आती है उससे क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, क्या आपको इसकी ओर जाना चाहिए, जो बेसिक जो आ रही है Xtreme 160R उसी को लेना चाहिए। सबसे पहले प्राइस की बात करूं, दो हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी होने वाली है और उस दो हज़ार रुपये में कौन कौन से फीचर आपको इस नए जो स्टेल्थ एडिशन आ रहा है Xtreme 160R का उसमें दिए जाएंगे, ये भी बताता हूँ। सबसे पहले जो double disc variant Xtreme 160R का आता है वो आता है around one lakh sixteen thousand nine hundred के अप्रॉक्स आता है। तो उससे क्या है, दो हज़ार रुपये ज़्यादा देखिए आपको इसको लेना पड़ेगा। लेकिन ये एक्स शोरूम प्राइसिंग है, ऑन रोड प्राइसिंग के लिए आप नियर बाय अगर उत्तराखंड की जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, वो मैं अप्रॉक्सीमेटली क्या रहेगी वो बता दूंगा। सबसे पहले इस ब्लैक जो नई पेंट स्कीम है ये आपको सिर्फ इसी स्टेल्थ एडिशन में देखने को मिलेगी। दो चार ऑप्शन और हैं जो नए नए फीचर्स दिए गए हैं इस स्पेशली इसी में, तो वो मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। सबसे पहले कॉम्पिटिटर की बात करते हैं। कॉम्पिटिटर जो है टी वी एस की ओर से यहाँ आपको देखने को मिलेगा Apache R T R one sixty four V, Bajaj में आपको एन एस वन सिक्सटी और यामाहा में एफ जेड इसका कॉम्पिटिटर रहता है। सबसे पहले फ्रंट में आपको टू सेवेंटी सिक्स एम एम की पेटल डिस्क देखने को मिलेगी, सिंगल चैनल ए बी एस के साथ में। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे फ्रंट में, हंड्रेड एटी सेवनटीन इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है, फुली एलईडी लाइटिंग सेटअप देखने को मिलेगा। चाहे इंडिकेटर की बात करूं मैं आपको, हेडलैम्प की बात करूं, पूरा क्या है आपको इसमें एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा रहा, जो कि इस सेगमेंट में काफ़ी गाड़ियों में नहीं दिया जाता। इंडिकेटर्स आपको वही हेलोजन वाले मिलते हैं कई गाड़ियों में, लेकिन इसमें आपको पूरे एलईडी वाले देखने को मिल रहे हैं। तो फ्रंट में आप देख सकते हैं कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। फ्रंट का लुक काफ़ी एग्रेसिव सा डिज़ाइन करने की कोशिश करी गई है हीरो ने यूथ को अट्रैक्टिव करने के लिए, तो उस हिसाब से काफ़ी अच्छा लगा डिज़ाइन। बाकी टैंक का आप देख सकते हैं Xtreme लिखा हुआ आपको थ्री डी में देखने को मिलता है। स्टेल्थ वाला भी आपको ये आपको पूरा थ्री डी में ही देखने को मिलेगा। टैंक कैपेसिटी की बात करें वही आपको बारह लीटर की देखने को मिलती है। सबसे पहले इंजन की बात करते हैं, वन सिक्सटी थ्री सीसी का आपको टू वॉल वाला फोर स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर आपको एयर कूल्ड आपको इसमें इंजन देखने को मिलेगा, जो कि फिफ्टीन पॉइंट टू पी एस की पावर फोर्टीन न्यूटन मीटर टॉर्क के संग प्रोड्यूस करता है। सेल्फ और किक दोनों देखने को मिलती है, किक देखने को मिली है सबसे बड़ी वाली बात है। और पीछे आपको क्या है टू ट्वेंटी एम एम की पेटल डिस्क देखने को मिलेगी। टायर सेक्शन की बात करें एक सौ तीस seventy R seventeen radial tyre देखने को मिल रहा है बीच में आपको, पीछे आपको। और पीछे लाइटिंग सेटअप आप देखें, थोड़ा मेरे को ये पिलियन के लिए थोड़ा मैं ऐसा नहीं लगा कि आप ऐसे फैमिली यूज़ के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बस बाकी दोस्तों को बिठाने के लिए वो तो दोस्त इजीली इसे राइड कर सकते हैं पीछे बैठ के भी, लेकिन पूरा एलईडी लाइट सेटअप देखने को मिला। लेकिन अगर आप फैमिली में किसी को ले जाना हो, मदर को ले जाना हो या मम्मी या सिस्टर्स को ले जाना हो, लेकिन ये थोड़ा इसमें बीच में हम्प भी है, तो ये थोड़ा फैमिली टाइप मेरे को नहीं लगी बाइक, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। बाकी बीच में अगर मैं बात करूं आपको इन्वर्टेड एलसीडी कंसोल देखने को मिलेगा। यूएसबी का आपको सिर्फ ऑप्शन इसी वाले स्टेल्थ एडिशन में देखने को मिलता है Xtreme 160R में। बाकी जो बेसिक Xtreme 160R आती है उसमें आपको ये नहीं देखने को मिलेगा यूएसबी का। ब्राइटनेस आप इसमें सेट कर सकते हैं। बाकी क्या है, गियर पोजीशन इंडिकेटर देखने को मिलेगा, कौन से गियर पे है ये सब।
सिर्फ ये फीचर आपको इसी में इसी में देखने को मिलेंगे, ब्राइटनेस सेट, सेट करने का, यूएसबी का और बाकी ये गियर पोजीशन इंडिकेटर। तो साइड से कुछ ऐसी लगी जो आप देख सकते हैं। अच्छा खासा जो इसमें आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। बाकी और इसके डायमेंशन की बात करते हैं तो डायमेंशन में क्या है, ये आपको अच्छे खासे जो है वन सिक्सटी सेवन एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ देखने को मिलती है। सेवन नाइन्टी एम एम का इस, इसके आपको जो है सीट हाइट देखने को मिलेगी। तो ईजिली इसे क्या है फाइव फोर तक का बंदा इसे इजीली राइड कर सकता है। तो यही थी आज इसकी वीडियो जो कि मैंने इसके डिटेल में क्या क्या इसमें चेंजेस हैं आपको बता दिए। तो मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।